और गाइज कैसे आप लोग iOS 18 public beta install करने से पहले इस वीडियो को कंप्लीट आपको देखना चाहिए, क्योंकि काफ़ी सारे यूजर्स कमेंट्स करते हैं, भाई मैंने अपडेट कर रहा हूँ अपडेट नहीं हो रहे, मैं इनरोल कर रहा हूँ इनरोल नहीं हो रहे, तो क्या इसका प्रॉब्लम, क्या इशू, जो भी डिटेल्स इस वीडियो के अंदर कंप्लीट मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। तो सबसे पहले जब पब्लिक बीटा आ जाएगा तो आप डाउनलोड और इंस्टॉल करेंगे। डाउनलोड और इंस्टॉल करने से पहले आपका फ़ोन का बैकअप बनाना है। बैकअप इसलिए बनाना है, कभी कुछ प्रॉब्लम इशू आ गया तो उसको दोबारा रिस्टोर कर सकते हैं, लेकिन जो बीटा वर्जन का बैकअप वो रिस्टोर नहीं कर सकते, उसको नहीं कर सकते ऐसा नहीं कर सकते हैं, उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ेगा। मैक नहीं तो पीसी होना चाहिए, उसके बाद स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है, उसके बाद उसका बैकअप ले सकते हैं। लेकिन अगर आईक्लाउड, अगर मैक पीसी के अंदर आप बैकअप बना के रख सकते हैं तो इतना परेशानी उठाना नहीं पड़ेगा। तो आईक्लाउड के अंदर अगर करना चाहते हैं तो जैसे आएंगे इसके नीचे आईक्लाउड और नीचे आपका बैकअप का ऑप्शन है, बैकअप नाउ के ऊपर क्लिक करके पहला बैकअप बना लेना है। इसके बाद जब अपडेट करेंगे आपका फ़ोन का जो है वाईफाई से अपडेट करना है, ना तो हॉटस्पॉट ना तो मोबाइल डेटा, इसके अंदर फाइल क्रैक हो जाता है। अगर आपके फ़ोन के अंदर स्टोरेज कम है तो स्टोरेज आपको खाली रखना पड़ेगा, मिनिमम जो है 10 से 12 जीबी खाली रखना, ताकि अपडेट के टाइम पे एरर प्रॉब्लम्स, स्ट्रैक, लैक या अपडेट होते होते मतलब स्टॉप हो गया, वो कंप्लीट नहीं हो रहे, तो इस तरह का इशू ना आए, इसलिए इसको भी खाली रखना है। और डाउनलोड और इंस्टॉल से पहले एक बार फ़ोन को रिबूट कर लेना काफ़ी सही होता है, तो आप चाहे तो कर सकते हैं, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और बहुत सारे यूजर्स ये कमेंट्स करते रहते हैं, भाई हमने इनरोल कर रहा हूँ, इनरोल के अंदर एरर प्रॉब्लम्स, दूसरा उसके अंदर इनरोल नहीं हो रहे हैं, ये सारे इशू आता है क्यों और क्या है इसका रीज़न। मैं डेवलपर बीटा किस तरह से इनरोल करना है एक वीडियो बनाया था, तो उसके अंदर काफ़ी सारे यूजर्स ने कमेंट्स किया था जो भाई इनरोल कर रहा हूँ एरर प्रॉब्लम्स और ये इनरोल नहीं हो रहे हैं। उन सारे यूजर्स को मैंने बताया था भाई स्क्रीनशॉट भेजो इंस्टाग्राम के ऊपर, तो स्क्रीनशॉट इंस्टाग्राम के ऊपर भेजा था। उनका एक इशू मुझे जो कॉमन्स देखने मिला है, उनका जो एप्पल आईडी है वो कोई एप्पल आईडी नहीं है, वो एक फ़ोन नंबर है। तो भाई आप फ़ोन नंबर से तो एप्पल आईडी तो नहीं बनता है, एप्पल आईडी आपको एक अलग से बना लेना है। एप्पल आईडी किस तरह से बनाना है वीडियो है चैनल के ऊपर, जाके आप लोग चेकआउट कर सकते हैं, पुराना वीडियो लेकिन आपका काम आ जाएगा, तो इस वीडियो को देख के अपना एप्पल आईडी बना सकते हैं। तो आपका जो प्रॉब्लम्स और इशू आता है जब आप इनरोल करते हैं तो इसका रीज़न है यही, एप्पल आईडी आपके पास नहीं है, आप फ़ोन नंबर से इनरोल करते हैं, तो बेटा अपडेट्स के अंदर इनरोल होने के लिए एप्पल आईडी चाहिए, एप्पल आईडी नहीं है तो आप इनरोल नहीं कर सकते। तो कल ये अपडेट आने वाला है पब्लिक बीटा, रात के साढ़े दस से लेके बारह बजे तक आपको पब्लिक बीटा देखने मिल जाएगा। और जब देखने मिल जाएगा उस टाइम आपको बताऊंगा इसको किस तरह से इनरोल करना है। लेकिन जो बड़ा मेजर इशू था मैं इसको आपका सॉल्व कर दिया। जो एप्पल आईडी बनाना है तो एक दिन टाइम है, आराम से बन जाएगा। एप्पल आईडी बनाने के लिए दस मिनट टाइम लगता है। अगर मैं जनरल के अंदर जाके सॉफ्टवेयर अपडेट के अंदर जाके मैं चेकआउट करूंगा तो मेरे फ़ोन के अंदर ओनली डेवलपर बीटा है, पब्लिक बीटा नहीं है। और मेरा ईमेल आईडी भी देख सकते हैं आप, जो मैं ईमेल आईडी से लॉगिन करके है, मेरा जो है कोई फ़ोन नंबर कोई नंबर नहीं है, तो इसलिए इनरोल होने में कोई प्रॉब्लम्स नहीं आता है। आप लोगों का फ़ोन नंबर है तो इसलिए प्रॉब्लम्स आता है, तो फ़ोन नंबर को चेंज कर लेना। तो आपने देख लिया जो इसके अंदर डेवलपर बीटा है। जब पब्लिक बीटा आ जाएगा तो उसको मैं इंस्टॉल करके आपको दिखाऊंगा और इनरोल करके जो किस तरह से इंस्टॉल करना है पब्लिक बीटा को। तो पहले से मैं आप लोगों को बताया ताकि जो भी आपका खामियां जो भी इशू है उसको सॉल्व कर ले। जब पब्लिक बीटा आ जाएगा आप इजी इसको इनरोल कर ले। तो इसलिए इस वीडियो को बनाया, कंप्लीट देख लेना, अपना फैमिली मेम्बर दोस्त के साथ शेयर भी कर लेना ताकि इंस्टॉल करने में प्रॉब्लम्स वगैरह ना आए। और अगर आप लोग कहेंगे भाई बग और इशू कुछ अगर देखने मिलता है तो आप लोग डाउनग्रेड कर सकते हैं। डाउनग्रेड किस तरह से करना है वीडियो है चैनल के ऊपर जाके आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। तो यही था iOS 18 public beta install करने से पहले इस वीडियो को क्यों देखना चाहिए, क्या इसका रीज़न, कंप्लीट मैं इस वीडियो के अंदर आप लोगों के साथ शेयर किया। आई होप इस वीडियो को देख के आपके लिए यूज़फुल लगा होगा। वीडियो अगर आपके लिए यूज़फुल लगता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल की नोटिफिकेशन को ऑल पे रखिए। जब मेरा वीडियो आएगा तो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। नेक्स्ट वीडियो के अंदर फिर मिलेंगे। Good bye.